आइडिया क्या है? सबसे पहले कृषि भूमि खरीदो, फिर उस कृषि भूमि को इंडस्ट्रियल लैंड में कन्वर्ट करा दो, और फिर उस इंडस्ट्रियल लैंड में कन्वर्ट कराने के बाद जो कंपनी इस कृषि भूमि खरीद कर इंडस्ट्रियल लैंड में कन्वर्ट कराती है, वो कंपनी भारत सरकार से 10 करोड़ रुपए का अनुदान भी ले लेती, ग्रांट भी ले लेती है। इनके लिए सिर्फ एक ही शब्द दिमाग में आता है, what an idea sir ji. पर यह आइडिया सबके लिए लागू नहीं है। इस आइडिया को करने के लिए, इस आइडिया का फल पाने के लिए आपको भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री या मुख्यमंत्री के परिवार का सदस्य होना पड़ेगा। कंपनी का नाम है प्राइड ईस्ट एंटरटेनमेंट्स लिमिटेड और ये कंपनी की वेबसाइट है। इस कंपनी की वेबसाइट का ये होम पेज है। जो महिला आपको दिख रही है वो असम के मुख्यमंत्री जी की पत्नी है, himanta biswa sarma जी की पत्नी है। ये मैं नहीं कह रहा, ये उस वेबसाइट का हवाला दे, उसका कॉपी दे रहा हूं। और इस वेबसाइट पर लिखा हुआ है, the leading regional media house connecting the entire north east region. ये मैं नहीं कह रहा, ये वेबसाइट कह रही है। इसने क्या किया इस कंपनी ने, और इस कंपनी की सीएमडी के रूप में आप देखिए यहां पे लिखा हुआ riniki bhuyan sarma सीएमडी। 2021 में तो मुख्यमंत्री जी ने पद, गोपनीयता और संविधान की शपथ ली। उसके बाद ये 50 बीघा जमीन ये कंपनी खरीदती है और ये कंपनी की पहले तो एग्रीकल्चर लैंड खरीदी जाती है, एग्रीकल्चर लैंड से इंडस्ट्रियल लैंड में कन्वर्ट हो जा कर दिया जाता है। इंडस्ट्रियल लैंड से ये कंपनी फूड प्रोसेसिंग के लिए अनुदान के लिए आवेदन करती है और मोदी सरकार 10 करोड़ का अनुदान, 10 करोड़ की ग्रांट इस कंपनी को देती है किसान संपदा योजना के तहत। अब मेरे को ये नहीं समझ में आ रहा।